जय स्वामीनारायण दोस्तों, Akshar Plants & Planters में आप लोगों का स्वागत है। आज हम जो टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो टॉपिक जो है अपना है कि जैसे बहुत से लोग ये पूछते हैं, साहब मैंने adenium लगा रखा है, adenium के साथ में और कौन से पौधे हम लोग उसी में ही लगा सकते हैं। या मैंने देखे भी हैं कुछ एक लोगों ने क्या कर रखा है कि जैसे adenium लगा हुआ है, adenium के नीचे जो खाली जगह होती है मीडिया के अंदर, वो लोग सीड ग्रो कर लेते हैं adenium के ही। तो आज हम तो तो आज हम यही डिस्कस करने के लिए इकट्ठे हुए हैं। आज हमारा जो पॉइंट है डिस्कशन का यही है कि adenium के अंदर और दूसरे पौधे हम लगा सकते हैं और नहीं लगा सकते तो क्यों नहीं लगा सकते हैं। तो वही जो चीज़ें हैं आज हमने डिस्कस करने के लिए ये वीडियो बनाया है, क्योंकि कुछ एक दिन पहले मेरे से किसी ने पूछा भी था सवाल कि साहब मेरा एक पौधा यूँ है और उसके अंदर मैं और क्या लगा दूँ अंदर, क्योंकि उसका पॉट बड़ा है। तो दोस्तों अपना वीडियो अपन शुरू करते हैं। तो दोस्तों काफ़ी लोग क्या करते हैं कि जैसे या तो सीजनल ग्रो कर लेते हैं नीचे adenium के बेस में, और सीजनल ग्रो नहीं करते हैं तो काफ़ी लोग क्या करते हैं सीड्स भी ग्रो कर देते हैं, जैसे मैं आपसे अभी बता ही रहा था। तो उसमें प्रॉब्लम कहाँ कहाँ आती है अपन ये एक एक करके आज अपन डिस्कस कर रहे हैं ये पॉइंट्स। तो सबसे मोटी जो प्रॉब्लम आती है दोस्तों कि सीड ग्रो करने के लिए और सीजनल प्लांट्स को ग्रो करने के लिए सबसे मेन जो रिक्वायरमेंट होती है वो पानी की रिक्वायरमेंट होती है। adenium के जो प्लांट्स होते हैं उनको हाई मॉइस्चर, जो सीडलिंग अपन ग्रो करते हैं सीड, तो उसमें हाई मॉइस्चर की रिक्वायरमेंट होती है। हाई मॉइस्चर अगर नहीं मिलेगा सीड्स को तो सीड्स जो हैं वो जर्मिनेट नहीं करते हैं adenium के। और ऐसे ही जो सीजनल प्लांट्स होते हैं ज़्यादातर क्या होते हैं कि उसके अंदर जो होता है पानी की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है, और आपने अगर उस रिक्वायरमेंट को फुलफ़िल करने के लिए पानी ज़्यादा दे दिया प्लांट के अंदर, तो ज़्यादा पानी देने से क्या होगा कि वो जो अपना adenium है उसमें रॉटिंग की समस्या आ जाती है। तो दोस्तों हमेशा अपने को ध्यान रखना है कि अपने को अलग-अलग ही जो है adenium होए या और कोई प्लांट होए या कोई सी, सीड्स होए, उनको हमेशा डिफरेंट मीडिया में डिफरेंट पॉट में ही हमेशा अपन ग्रो करें। अपन उसी पॉट में ग्रो कर लेंगे तो काफ़ी सारी समस्याएं होती है। अब अगर हम बात करें दूसरी समस्या की, तो दूसरी समस्या क्या आती है उसके अंदर कि जैसे रूट्स हैं, रूट्स क्या करेंगे, जैसे सीजनल प्लांट्स की उसको कवर कर देंगी पॉट को ऊपर से, और ऊपर से एक नेट फॉर्म कर देगी वो प्लांट के जो मीडिया होता है उसके अंदर, और जो सरफेस के ऊपर नेट जैसा फॉर्म हो जाता है उसकी वजह से जो न्यूट्रिशन प्ला adenium के रूट्स तक जाना चाहिए और जो पानी adenium के रूट्स तक जाना चाहिए वो उसकी रूट्स तक नहीं जा पाता है, और वो ऊपर ही सुपरफिशियल जो है वो सीजनल प्लांट्स के रूट्स जो हैं उसको एब्जॉर्ब करती हैं, और जहाँ तक adenium के रूट्स तक पहुँचने की ज़रूरत होती है वहाँ तक वो नहीं पहुँच पाता। अब हम बात करें धूप की, तो दोस्तों जैसे मैंने पहले वीडियोस में भी बताया था कि जो adenium के सीड्स अपन जब जर्मिनेट करते हैं तो उसको बहुत ज़्यादा धूप नहीं ज़रूरत होती। मगर काफ़ी लोग क्या करते हैं कि जो adenium का मीडिया है उसी में जैसे मैंने बताया था सीड्स ऊपर ही डाल देते हैं और उसी पॉट में ग्रो करने की कोशिश करते हैं। तो उसमें क्या होता है, एक तो जो है उसमें धूप का जो है सही से जो अपना प्रॉब्लम करती है धूप, क्योंकि तेज़ धूप जब पड़ती है छोटे सीड्स के ऊपर और सीड्स जब जर्मिनेट होकर बाहर निकलते हैं तो तेज़ धूप क्या करती है कि उसको जो है सीड्स को डैमेज कर देती है और प्रॉपर जर्मिनेशन नहीं हो पाता। जबकि अपने adenium जो है, adenium को जो है खुली धूप चाहिए होती है। आप अगर adenium को पॉट को उठा के फिर छाया में रख देंगे तो आपका adenium सफ़र करेगा। तो इसलिए जो है सीड्स भी अगर आप adenium की ग्रो करते हैं तो डिफरेंट पॉट के अंदर, डिफरेंट मीडिया के अंदर ही अपने को वो सीड्स जो हैं वो ग्रो करने चाहिए। अब हम बात करें मीडिया की और पीएच की, तो दोस्तों हर जो प्लांट होता है, भले ही वो सीजनल हो या adenium के सीड हों, उनको जर्मिनेट होने के लिए या उनको ग्रो करने के लिए अलग अलग मीडिया की ज़रूरत होती है। ऐसा नहीं कि जो adenium का मीडिया है, क्योंकि adenium में अपन वेल ड्रेन मीडिया काम में लेते हैं और हर सीजनल प्लांट के अंदर वेल ड्रेन मीडिया नहीं चल पाता है। अगर अपन सीजनल प्लांट को वेल ड्रेन मीडिया में लगा देंगे तो अपना जो है वो adenium सही से आ, मतलब जो अपना सीजनल प्लांट है वो सही से ग्रो नहीं करेगा, क्योंकि उसको जो है उस टाइप का मीडिया नहीं चाहिए होता। दूसरा पीएच बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि जैसे कई जो फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं सीजनल, उनको हाई पीएच चाहिए होता है, कईयों को लो पीएच चाहिए होता है। और अपन समझें कि जो adenium का मीडिया है उसी के अंदर ही अपना जो है प्लांट प्रॉपरली ग्रो कर जाएगा तो वो adenium को भी डिस्टर्ब करेगा और जो अपना सीजनल अपन प्लांट लगा रखे हैं उसको भी डिस्टर्ब करेगा। अब बात करें दोस्तों न्यूट्रिशन की, जैसे अपन खाद देते हैं किसी भी प्लांट के अंदर, अपन ने समझ लीजिए adenium में भी अपना फर्टिलाइज़र दिया, तो adenium अपना किस स्टेज के ऊपर है वो उसके अकॉर्डिंग उसका फर्टिलाइज़र डिसाइड होता है। जबकि सीजनल प्लांट है या सीडलिंग है उसके लिए न्यूट्रिशन जो है वो अलग रेशियो में ज़रूरत होती है और अलग एनपीके भी अपन समझ लीजिए, आपको एनपीके से मैं समझा देता हूँ। समझिए कि अपने adenium में अभी फ्लावरिंग हो रही है और फ्लावरिंग के साथ में अभी सीड जर्मिनेशन का भी सीज़न है, तो अपन ने समझ लीजिए सीड को नीचे जर्मिनेट करने के लिए लगा दिया उसी पॉट में, और साथ में अपन ने जो है हाई पोटाश वाला जो है, क्योंकि पोटाश मेनली फ्लावरिंग में फ़ायदा करता है, तो अपन ने हाई पोटाश वाला ही जो फर्टिलाइज़र उसमें डाल दिया तो वो सीडलिंग्स की ग्रोथ को प्रॉपर नहीं होने देगा। तो इसलिए दोस्तों हमेशा जो है अलग अलग ही लगाना चाहिए, क्योंकि न्यूट्रिशन जैसे एक जो adenium plant है उसको किस स्टेज के ऊपर कैसा न्यूट्रिशन चाहिए वो अलग होता है, और समझ लीजिए सीजनल अपन ने लगा लिया और या सीडलिंग लगा लिए तो उसके लिए अलग टाइप का न्यूट्रिशन ज़रूरत होता है, तो इसलिए दोनों जो हैं वो कभी भी साथ में जो है लग नहीं सकते हैं। और दोस्तों क्या होता है कि हर प्लांट का जो है एक रूट सिस्टम होता है। रूट सिस्टम के अलावा उसकी एक सरकमफ्रेंस होती है जिसके अंदर उसकी रूट्स जो हैं वो फैली हुई रहती हैं प्लांट्स की, और वो रूट्स जो फैली रहती हैं हर प्लांट को क्या होता है कि वो अपने रूट को इस तरीके से डेवलप करता है कि उसको जो न्यूट्रिशन और वाटर जो है उसको प्रॉपर वे में उसकी सप्लाई उसको मिलते रहे। मगर अपन ने जैसे ही समझ लीजिए कोई दूसरा प्लांट उसके अंदर आपने ग्रो कर दिया तो वो उसके लिए पैरासाइट की तरह काम करता है, मतलब वो उसके जो न्यूट्रिशन होंगे जो अपने adenium को चाहिए उसको एब्जॉर्ब करेगा और उसके जो रूट्स पैटर्न है उसको डिस्टर्ब करेगा। कल को जैसे आप रिपोर्टिंग करते हैं तो उसकी रूट्स जो है आपके adenium के रूट्स में उलझ भी सकती हैं। तो इसलिए जो है हमेशा अलग अलग लगाने की कोशिश करें।
तो दोस्तों अपन ने कुछ एक पॉइंट्स डिस्कस किए आज ये कि अपने को adenium, तो दोस्तों इस तरीके से कुछ एक पॉइंट्स थे जिनको अपन ने डिस्कस किया कि adenium जो है, adenium के पॉट के अंदर ही जो है अपने को दूसरे प्लांट क्यों नहीं लगाने चाहिए। हमेशा कोशिश कीजिए कि जो भी आपके अदर प्लांट हो, सीजनल प्लांट हो, सीडलिंग हो, हर एक को मीडिया अलग चाहिए, हर एक को जो ग्रोइंग कंडीशंस वो अलग अलग होती हैं, हर एक का हैबिटेट अलग अलग होता है, हर एक प्लांट का जो ग्रोइंग नेचर होता है, हर एक प्लांट का जो आगे बढ़ने का जो तरीका होता है, उसकी रूट्स का डेवलपमेंट का तरीका होता है, उसको वाटरिंग का शेड्यूल का होता है, तो वो अलग अलग होता है। तो कभी भी अपन ऐसे नहीं करें कि अपने को जो है पॉट्स की बचत के चक्कर में अपन जो है उसी के अंदर ही अपना जो है adenium वाले पॉट के अंदर ही अपना दूसरा प्लांट अपन ग्रो कर दें। तो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही। Akshar plant and planter आपका अपना चैनल है, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।